हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? This is O.P. Gupta, your math mentor on this beautiful channel of yours Mathematicia by O.P. Gupta. आज के लेक्चर में आप लोगों के लिए मैं क्लास इलेवेंथ मैथमेटिक्स के chapter 10 that is straight lines के ऊपर एक case study question discuss करने वाला हूं, which is going to be very important for your examination. चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं कि ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये जो क्वेश्चन है ये department of education of government of Delhi के प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर सेट में भी दिया हुआ था, इसलिए कह रहा हूँ कि आपके एग्जाम के लिए ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है इसको समझते हैं और फिर दिए हुए क्वेश्चंस का आंसर करते हैं। तो यहाँ पर बोला हुआ है, for an EMC project students need rectangular sheets, therefore they made eco friendly rectangular sheet PQRS from the paper waste as shown below. तो यहाँ पर ये आपका रेक्टेंगुलर शीट डायग्राम में दिखाया गया है। आगे क्या बोला हुआ है, on the coordinate plane elevation of Q R is given by this line, यानी क्यू आर का आपको इक्वेशन दे दिया है। मैं ये सारी बातें डायग्राम में अभी लिख दूंगा, don't worry. फिर पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट भी गिवन है और पॉइंट आर के भी कोऑर्डिनेट गिवन हैं। तो इन इंफॉर्मेशन को अगर मैं यहाँ लिखना शुरू करूँ, यानी सबसे पहले हमें क्यू आर का इक्वेशन दे रखा है which is three x plus four y equals twelve. फिर पॉइंट पी के हमें कोऑर्डिनेट्स भी दे रखे हैं which is two comma four. फिर पॉइंट आर के भी कोऑर्डिनेट्स हैं यानी sixteen upon five comma A. इसके बाद क्या बोला हुआ है बच्चों, on the basis of information given above answer the following. तो हमारे पास ये कुछ क्वेश्चन है जिनका हमें आंसर करना है। I hope आप लोगों को ये तो पता होगा कि यहाँ पर ए पार्ट और बी पार्ट वन मार्क के होंगे, जबकि सी पार्ट जिसमें एक अल्टरनेटिव भी है ये टू मार्क का होगा। तो एज सच आपको थ्री क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने हैं। फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट तो कंपलसरी है, थर्ड पार्ट में अल्टरनेटिव दिया गया है। तो फिलहाल यहाँ पर फर्स्ट पार्ट में क्या बोला गया है बच्चों, find the equation of PS. सबसे पहले तो गिवन सिचुएशन को आपके लिए मैं एक्सप्लेन करूंगा, उसके बाद मैं सॉल्यूशन करके आपको दिखाऊंगा। देखो बच्चों, किसी भी लाइन का इक्वेशन अगर मुझे लिखना है, पीएस यहाँ पर एक लाइन ही तो है, तो किसी भी लाइन का इक्वेशन अगर हमें लिखना है तो फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, y minus y one equal to slope into x minus x one. बस ये छोटा सा फॉर्मूला हम यूज करते हैं। तो अगर मैं पीएस को देखूं तो क्या मुझे पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट नहीं पता? बिल्कुल पता है ना, टू कॉमा फोर। डायग्राम में देख लो, मैंने लिखा तो हुआ है यहाँ पर, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर मुझे एक्स वन और वाई वन की वैल्यू पता चल चुकी है बच्चों, ठीक है।
अब मुझे सिर्फ स्लोप निकालना है, तो स्लोप मैं कैसे निकालूंगा, ध्यान से सुनना। यहाँ पर ये क्यू आर आपको दिख रहा है, तो क्यू आर का स्लोप अगर मैं निकाल लूँ तो हमें तो ये पता है ना कि पी क्यू आर एस एक रेक्टेंगल है और रेक्टेंगल की जो अपोजिट साइड्स होती हैं वो पैरेलल होती हैं और पैरेलल लाइंस के स्लोप इक्वल होते हैं, समझे। तो यहाँ पर बेसिकली हम क्यू आर का स्लोप निकालेंगे, वही पी एस का स्लोप भी बन जाएगा। तो इस तरीके से हमें स्लोप की वैल्यू भी मिल जाएगी। इस फॉर्मूले में हम पुट कर देंगे, एक्स वन वाई वन की वैल्यू पहले ही मिल चुकी है। तो चलते हैं जरा, सबसे पहले मैं यहाँ पर स्लोप निकाल लेता हूँ, तो मैं आपको अगले स्लाइड पे लेके चलता हूँ। ये सारी बातें यहाँ पर भी लिखी हुई हैं जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर अगर मैं स्लोप लिखने लगूँ, slope of Q R, slope of Q R बोलो या फिर इसे आप स्लोप ऑफ पी एस भी कह सकते हो ना। क्यों कह सकते हो? क्योंकि Q R is parallel to P S, समझे, और पैरेलल लाइंस के स्लोप इक्वल होते हैं। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर बात यह है कि हम क्यू आर का स्लोप निकालेंगे कैसे, तो इसका भी कंसेप्ट बता देता हूँ आपको मैं। कोई भी लाइन जो कि इस फॉर्म में लिखी गई हो, कोई भी लाइन जो कि इस फॉर्म में लिखी गई हो, इसका स्लोप हम कैसे निकालते हैं? डायरेक्ट फॉर्मूला है माइनस ए अपॉन बी, यानी x का कोफिशिएंट और y का कोफिशिएंट इस फॉर्म में लिख देते हैं और माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब अगर आप ये सोचें कि हमारा ये वाला जो इक्वेशन है ये इस फॉर्म में तो नहीं लिखा हुआ, तो कोई बात नहीं भैया, आप 12 को ना इधर ले आओ, फ़र्क तो कुछ भी नहीं पड़ेगा, है ना, मतलब स्लोप की वैल्यू पे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो फिलहाल यहाँ पर स्लोप की वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चों, it will be minus three by four, ठीक है ना। तो यहाँ पर स्लोप तो हमको मिल गया, किसका स्लोप मिला, पी एस का स्लोप कह दो या फिर क्यू आर का स्लोप कह दो। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक्स वन की वैल्यू यहाँ पर 2 है और वाई वन की वैल्यू यहाँ पर 4 है, पिछली स्लाइड पे ही तो बताकर आया था। तो अब यहाँ पर जैसे ही हम फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन लिखेंगे तो क्या बोलेंगे, y minus y one that is four equal to slope यानी minus three by four into x minus x one, यानी यहाँ पर इस तरीके से आप डिस्प्ले कर दो। ठीक है, इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या होगा बच्चों, यहाँ पर 4 से क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो ये बनेगा फोर वाई माइनस सिक्सटीन, समझे। फिर माइनस थ्री को इस ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई कर दो, so it will be minus three x plus में सिक्स, समझे। फिर इसके बाद यहाँ से आप साइड चेंज कर दो तो ये बनेगा three x plus four y equal to twenty two, समझे। तो ये फर्स्ट पार्ट का आंसर आ गया। ओके, अब आगे बढ़ते हैं, जरा सेकंड पार्ट को देखते हैं। इनफैक्ट पिछली स्लाइड पे वापस चलते हैं। तो यहाँ पर सेकंड पार्ट में क्या पूछा हुआ है बच्चों, find the value of a. अब ए की वैल्यू कैसे निकालेंगे, इसका कंसेप्ट भी डिस्कस कर लेता हूं आपके साथ में, ध्यान से सुनना। ये जो पॉइंट है, तो ये जो पॉइंट आर है ना बच्चों, ये क्यू आर के ऊपर ही तो है, यानी क्यू आर का जो लाइन है ना, क्यू आर का जो इक्वेशन है, इसी के ऊपर तो पॉइंट आर लाई करता है। तो पॉइंट आर के कोऑर्डिनेट्स यहाँ पर three x plus four y equal to twelve में डालेंगे तो सेटिस्फाई भी होना चाहिए। तो बस इसी फैक्ट का हम यूज करेंगे। चलते हैं अगली स्लाइड पे। तो यहाँ पर हम बी पार्ट का सॉल्यूशन जब लिखेंगे तो हम क्या कहेंगे कि point R which is sixteen upon five comma A lies on, lies on the line three x plus four y equals twelve. तो ये पॉइंट आर इसको सेटिस्फाई करेगा। तो चलो सेटिस्फाई करके देख लेते हैं। तो देयरफॉर यहाँ पर हम क्या करेंगे, x की जगह सिक्सटीन अपॉन फाइव डाल देंगे प्लस फोर वाई की जगह a डाल देंगे इक्वल्स ट्वेल्व। समझे बच्चों? अब यहाँ से इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये होगा four a equals twelve minus three into sixteen upon five that is forty eight upon five. इसको फर्दर सिंप्लीफाई करोगे ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, सिक्सटी माइनस फोर्टी एट यानी क्या हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन फाइव। तो यहाँ से आप इसको फर्दर सिंप्लीफाई कर लोगे ना बच्चों, तो यहाँ फोर से ये ट्वेल्व कैंसिल हो जाएगा तो ए की वैल्यू आ जाएगी थ्री अपॉन फाइव। समझे? तो ये आपका सेकंड पार्ट का भी आंसर आ गया इस क्वेश्चन में। अब चलते हैं जरा थर्ड पार्ट को भी डिस्कस करते हैं। तो इसमें क्या बोला हुआ है बच्चों, यहाँ पर हमसे कहा हुआ है find the area of rectangular sheet, और यहाँ पर एक अल्टरनेटिव भी है। अल्टरनेटिव में क्या है, find the perimeter of rectangular sheet. देखो बच्चों, सबसे पहली बात तो आप याद करो कि किसी भी रेक्टेंगल का एरिया निकालने के लिए फॉर्मूला होता है लेंथ इनटू विड्थ, ठीक है ना। और पेरीमीटर निकालने का फॉर्मूला होता है two times length plus width, ठीक है। यानी मुद्दा ये है कि मुझे रेक्टेंगल का लेंथ चाहिए और इसका मुझे विड्थ भी चाहिए। डायग्राम में देखो मैंने लेंथ को एल से और विड्थ को बी से रिप्रेजेंट किया है, ठीक है बच्चों। अब लेंथ और विड्थ हम निकालेंगे कैसे, तो सबसे पहले मैं लेंथ के बारे में बात कर रहा हूं, ध्यान से सुनना। आपको ध्यान होगा बच्चों कि रेक्टेंगल के जो साइड्स होते हैं ना, एडजेसेंट साइड्स, उनके बीच में क्या एंगल बनता है, तो यहाँ पर ये 90 डिग्री एंगल बनता है, मतलब ये परपेंडिकुलर होते हैं, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है बच्चों। अब सुनना, ये जो पॉइंट P है ना, इसके कोऑर्डिनेट आपको पता है और लाइन क्यू आर का इक्वेशन आपको पता है। अब अगर आपको ध्यान हो बच्चों कि किसी भी पॉइंट का डिस्टेंस जब हम किसी लाइन से निकालते हैं तो वो परपेंडिकुलर डिस्टेंस ही तो आता है। कहने का मतलब पॉइंट P का डिस्टेंस अगर मैं इस लाइन से निकालूंगा जो कि क्यू आर का लाइन है, तो मुझे पी क्यू लेंथ मिल जाएगा जो कि रेक्टेंगल का भी लेंथ रिप्रेजेंट कर देगा।
समझे? तो इस तरीके से हम रेक्टेंगल का लेंथ तो निकाल लेंगे, विड्थ कैसे निकालेंगे वो मैं बताऊंगा, बट फिलहाल किसी पॉइंट का डिस्टेंस किसी लाइन से कैसे निकालते हैं इसका फॉर्मूला आपको याद तो है ना? अगर याद नहीं है तो कोई बात नहीं, चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पर इस पी क्यू लेंथ को ही निकालेंगे। तो मैं आपको लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ बच्चों। यहाँ पर अगर कोई भी पॉइंट होता है ना, जैसे मान लो x one comma y one, ठीक है ना। अब इस पॉइंट का डिस्टेंस अगर आप किसी लाइन से निकालते हो, लाइन का इक्वेशन मान लो इस तरीके से मैंने लिख दिया a x plus b y plus c equal to zero. तो जब ये लेंथ आपको निकालने के लिए बोला जाता है ना, तो इसी को हम बोलते हैं कि perpendicular distance of this point from this line हमने निकाला है। अब इस डिस्टेंस को निकालने का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, a x one plus b y one plus c, इसको हम मॉड में डाल देते हैं और डिनोमिनेटर में हम लगा देते हैं under root of a square plus b square, समझे? तो इस फॉर्मूले की हेल्प से हम यहाँ पर पी क्यू लेंथ को निकाल लेंगे जो कि रेक्टेंगल के लेंथ को रिप्रेजेंट करेगा। तो चलो काम शुरू करते हैं। यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर सबसे पहले हम सी पार्ट लिख देते हैं क्योंकि ये थर्ड पार्ट का ही सॉल्यूशन हो रहा है। तो यहाँ पर हमें मिलेगा ये पी क्यू है ना, जो कि रेक्टेंगल का लेंथ है। तो वो कैसे मिलेगा, यहाँ पर लाइन के इक्वेशन को आप रीराइट कर लो अगर आपका मन करे, यानी आप लिख लो three x plus four y minus twelve equal to zero, समझे? तो अब हम क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पर थ्री इंटू एक्स वन यानी two plus four into y one यानी फोर माइनस में ट्वेल्व पूरे का मॉडुलस, और डिनोमिनेटर में आ जाएगा under root of three square plus four square. तो न्यूमरेटर में क्या बनेगा बच्चों, ये सिक्स हो जाएगा, यहाँ पर ये सिक्सटीन हो जाएगा यानी ट्वेंटी टू माइनस ट्वेल्व यानी ये टेन का मॉडुलस यानी सिंपली टेन, और नीचे आपका ये क्या बनेगा नाइन प्लस सिक्सटीन यानी ट्वेंटी फाइव का रूट यानी फाइव, यानी ये आपको टू मिल जाएगा। तो यहाँ पर एल की वैल्यू क्या मिली बच्चों, एल की वैल्यू हमें टू यूनिट्स मिल जाएगी, ठीक है ना। अब जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि रेक्टेंगल का पहले लेंथ तो निकाल लो, तो लेंथ तो हमने निकाल लिया यानी पी क्यू हमने निकाल लिया। अब ये विड्थ कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए ध्यान से कंसेप्ट सुनना। सबसे पहले ना आप एक काम करो, इस डायगोनल को ज्वाइन करो। अब यहाँ से इस डायगोनल का लेंथ निकालो, बट ये निकलेगा कैसे, ध्यान से सुनना। यहाँ पर पॉइंट भी आपको पता है और पॉइंट are भी आपको पता है। अभी अभी तो हमने ए की वैल्यू निकाली थी थ्री बाई फाइव। तो चलो यहाँ पर लिख लेते हैं, यहाँ पर पॉइंट are क्या है, sixteen upon five comma three upon five. तो यहाँ पर हम पी आर बड़े ही आराम से निकाल लेंगे। कैसे मिलेगा, डिस्टेंस फॉर्मूला, समझे? X two minus x one का होल स्क्वायर यानी sixteen upon five minus two का whole square plus y two माइनस वाई वन का होल स्क्वायर और पूरे का अंडर रूट तो होगा ही। अब इसे फटाफट कैलकुलेट करते हैं। तो ये होगा 16 माइनस टेन अपॉन फाइव यानी सिक्स अपॉन फाइव का whole square that is thirty six upon twenty five plus इसमें क्या होगा थ्री माइनस ट्वेंटी अपॉन फाइव यानी माइनस सेवनटीन अपॉन फाइव का whole square that means two eighty nine upon twenty five और पूरे का ये अंडर रूट भी लगा हुआ है बच्चों। इसे हम फर्दर कैलकुलेट करेंगे तो ये क्या आएगा बच्चों, इसे हम फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो ये बनेगा three twenty five upon twenty five का अंडर रूट। दैट मीन्स यहाँ से आपको पी आर की वैल्यू मिल जाएगी अंडर रूट ऑफ थर्टीन। समझे बच्चों? अब मैं क्या करूंगा इसे ध्यान से समझना आप लोग। हम लेने वाले हैं ट्रायंगल पी क्यू आर जो कि राइट एंगल ट्रायंगल है। देख लो ध्यान से, समझे कि नहीं? यहाँ पर आपका राइट एंगल तो बनेगा ही, अभी तो समझा के लाया था आपको। तो यहाँ पर इस वाले ट्रायंगल पी क्यू आर में अगर मैं पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करूं, समझ तो गए होंगे आप लोग मैं क्या करने वाला हूं। पाइथागोरस थ्योरम अगर मैं अप्लाई करूंगा तो हम लिखेंगे P R square equals P Q square plus Q R square. समझे? तो यहाँ पर पी आर स्क्वायर यानी रूट थर्टीन का स्क्वायर यानी ये हो जाएगा thirteen equals P Q square यानी यहाँ पर देखो ना, हमने अभी तो निकाला था पी क्यू, टॉप में देखो तो टू का स्क्वायर यानी four plus Q R square. So इसका मतलब ये हुआ कि क्यू आर स्क्वायर की वैल्यू आएगी थर्टीन माइनस फोर यानी नाइन, तो क्यू आर की वैल्यू आ जाएगी थ्री और ये आपका विड्थ हो जाएगा। और लेंथ हमने यहाँ पर ऑलरेडी निकाला हुआ है, तो इसका मतलब हमारे पास लेंथ भी आ गया, विड्थ भी आ गया। एरिया का फॉर्मूला मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, लेंथ इंटू विड्थ यानी टू इंटू थ्री यानी क्या आ जाएगा सिक्स स्क्वायर यूनिट्स। ठीक है बच्चों, और अगर आपको ध्यान हो तो इसमें एक अल्टरनेटिव भी था। अल्टरनेटिव में हमसे पेरीमीटर पूछा हुआ है, चलो मैं आपको दिखा लाता हूँ। यहाँ पर देखो, find the perimeter of rectangular sheet, इसका फॉर्मूला भी यहाँ पर लिख के रखा हुआ है मैंने। तो जैसा कि मैं ऑलरेडी आपको एलोबरेट कर चुका हूँ कि लेंथ क्या है और विड्थ क्या है और हमने निकाला कैसे है, तो यहाँ पर पेरीमीटर भी आराम से हम निकाल लेंगे। कैसे निकलेगा? Two times L plus B यानी टू प्लस थ्री यानी ये हो जाएगा टेन यूनिट्स। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से इस पूरे क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपके साथ मैंने डिस्कस कर लिया है। आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ भी आ गया होगा। तो बच्चों इसी के साथ हम लोग आज का सेशन वाइंड अप करेंगे। But before you leave, don't forget to hit the like button and share this video with all of your classmates and friends. Also subscribe to this beautiful channel of yours and turn all the notifications on so that आपको हर इंपॉर्टेंट वीडियो की अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहे। क्लास ट्वेल्थ में भी अच्छे से प्रिपरेशन करनी है, ठीक है बच्चों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then be good, take care, all the best, thank you.